नमस्कार, सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे केथा के चमत्कारी फायदे, इसके लाजवाब घरेलू उपयोग जिनकी मदद से आप कई सारे रोगों को घर पर ही ठीक कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले जो भी मित्र आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं उन सभी से निवेदन करना चाहूँगा, दोस्तों आप यहाँ पर एक लाल बटन देख रहे हैं जिस पर लिखा हुआ है सदस्यता लें। इस बटन को दबा करके आप हमारी सदस्यता जरूर ले लीजिए ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे वीडियो रोज देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा पाएँ। तो आज के वीडियो में हम आपको बता रहे हैं केथा के कुछ चमत्कारी फायदे जो कि आपकी सामान्य परेशानियों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। विशेषकर गर्मी के मौसम में केथा बहुत ज़्यादा रोगों में फ़ायदा करता है। गर्मी मिटाने के लिए, गर्मी से बचने के लिए, गर्मी से लड़ने के लिए केथा एक बहुमूल्य घरेलू औषधि मानी जाती है। इसका फल दो प्रकार का पाया जाता है, एक बड़ा और एक छोटा। छोटा फल बड़े फल की अपेक्षा में थोड़ा खट्टा होता है, थोड़ा कसेला होता है। बड़े फल में मिठास होती है और रसोई घर में हमारी दादी नानी अक्सर इसकी चटनी बनाकर प्रयोग करती थीं। इसकी चटनी बहुत जायकेदार और मीठी लगती है। साथ ही इसका शरबत जो कि गर्मी के मौसम में अधिकतर जगह प्रयोग किया जाता है, ये बहुत शीतलता प्रदान करने वाला होता है। और इसके अलावा इसके कई सारे और भी उपयोग हैं। इसका कच्चा फल हल्का, रूखा, खट्टा, जायकेदार तथा कफ का शमन करने वाला होता है। कब्ज पैदा करने वाला, खुजली को शांत करने वाला, बात और खांसी को बढ़ाने वाला होता है। कच्चा फल यदि आप खाते हैं तो उससे आपको ये समस्याएं हो सकती हैं। लेकिन वहीं पर पका हुआ फल स्वादिष्ट, खट्टा, कसेला, ग्राही, मधुर, शीतल, वीर्यवर्धक, दुष्पाच्य होता है। यह कंठ को साफ करता है किंतु स्वर को थोड़ा नुकसान पहुंचाता है। इसके अलावा श्वास, क्षय, रक्त दोष, वमन, वायु, त्रिदोष, हिचकी, खांसी और विष का शमन करता है। यदि आपको दस्त लग रहे हो, थोड़ा सा केथा का गूदा खा लें, तत्काल दस्त बंद हो जाते हैं। यदि आपको भूख कम लगती हो, पेट सही नहीं रहता हो, तो केथा का प्रयोग सुबह शाम करें, हाजमा दुरुस्त हो जाएगा, भूख खुलकर लगने लगेगी। इसके अलावा हृदय रोगों में, मस्तिष्क शूल में, विष विसर्प में, बहुत फायदेमंद होता है। इसके बीजों का तेल जायकेदार होता है, पित्त शामक होता है, कफ, बमन, हिक्का और चूहे के विष को दूर करने वाला होता है। इसके पत्ते और स्वरस का भी औषधीय उपयोग होता है। अब मैं बताता हूं आपको किन किन समस्याओं में, किन किन रोगों में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। पेट दर्द में बेलगिरी तथा केथे के गूदे का शरबत बना के दोनों को समान मात्रा में लें, उसमें इस 20 ग्राम की मात्रा में समभाग पानी में मिलाकर प्रयुक्त करें और इसमें चाहे आप शक्कर वगैरह भी डाल सकते हैं। इस शरबत को पीते साथ ही पेट दर्द तुरंत बंद हो जाएगा। साथ ही गर्मी से होने वाला पेट दर्द, गर्मी बढ़ने पर इस शरबत को पीने से तुरंत राहत मिलती है। यदि आपको मरोड़ की समस्या है, मरोड़ में बेलगिरी तथा केथा के गूदे को निकालकर ये शरबत बना के आप पी लें, तुरंत आपकी मरोड़ दूर हो जाएगी। खाज खुजली के लिए केथा के बीजों का तेल उपयोग किया जाता है। इसको खाज खुजली पर नियमित लगाएं, कुछ दिन में खाज खुजली पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। इसके साथ में केथा के गूदे को यदि तेल में उठाकर उसे खाज खुजली पर लगाते हैं तो भी दांत, खाज खुजली सभी पूरी तरीके से खत्म हो जाती है। इसके अलावा भी अन्य रोगों पर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। केथा के पत्ते धातु संबंधी रोगों में भयंकर उपयोगी माने जाते हैं। धातु स्त्राव, स्वप्न दोष में केथा के 8 ग्राम पत्ते मिश्री युक्त दूध के साथ, एक गिलास दूध ले लें, उसमें 4 से 8 ग्राम रोग अनुसार इसके पत्तों को साथ में मिला लें और सोते समय इनका सेवन करें। धातु संबंधी सारे रोग आपके 2, 4, 10 दिन में खत्म हो जाएंगे। केथा के कच्चे फलों का सेवन करने से मंदाग्नि, अरुचि दूर होती है, भूख बढ़ जाती है और हाजमा दुरुस्त होता है। इसके अलावा श्वसन संस्थान के रोगों में भी बहुत फायदा मिलता है इसके सेवन से। सांस संबंधी रोगों में अस्थमा, खांसी, क्षय, इन सभी में इसको यदि इसका फल यदि आप सुबह शाम उपयोग करते हैं तो इन रोगों में आपको बहुत फायदा मिलेगा। इसके अलावा हृदय रोगों में इसके बीजों के चूर्ण का उपयोग करने से भी फायदा मिलता है। हिचकी में इसके पके हुए फल का गूदा निकालकर मिश्री मिलाकर उसको खाने से तुरंत हिचकी रुक जाती है। अब केथा के नुकसान भी ध्यान रखें। इसका सेवन करने के साथ केथा के कच्चे फल का सेवन करने से गला बैठ जाता है। ये स्वर के लिए बहुत हानिकारक होता है। तो यदि आपको स्वर संबंधी कोई रोग है तो इसका प्रयोग बिल्कुल ना करें। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इस वीडियो से फायदा उठा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।